अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं nabila stitching ideas. आज हम करेंगे चौदह इंच तीरे पर kameez cutting. ये बिगनर्स के लिए बहुत ही आसान और बेसिक मेथड है। अगर इस मेथड को मद्देनज़र रखते हुए आप अपनी kameez cutting करेंगे तो इंशाअल्लाह गला ना तो पीछे की तरफ को जाएगा और ना ही एक साइड को गिरेगा। जो मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज़ वो पहले मेरे चैनल को subscribe कर दे, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना। आए चलते हैं हम अपनी कटिंग की तरफ। सबसे पहले जो है वो हमने कमीज़ की लेंथ को मापना है। यहाँ से मैं इस साइड से स्टार्ट करूँगी क्योंकि ये साइड मेरी बिल्कुल सीधी है, इसमें किसी भी किस्म की कोई कान नहीं है। तैयार लेंथ जो मुझे चाहिए वो थर्टी एट इंच चाहिए, जबकि मैं जो लूँगी वो फोर्टी इंच, टू इंच जो है वो एक्स्ट्रा लूँगी, इसलिए कि मैंने यहाँ पे करनी है पाइपिंग। अगर आपने तरपाई करनी है या कि कुछ भी लगाना है तो उस हिसाब से आप इसकी लेंथ में कमी बेशी कर सकते हैं। ये मैंने फोर्टी इंच पे एक मार्क कर लिया। दूसरा मार्क मैं यहाँ पर फोर्टी इंच पे करूँगी ताकि हमारी मार्किंग जो है वो बिल्कुल सीधी आए। अगर हमारी सारी मार्किंग नाइन्टी एंगल पे आएगी तो इंशाल्लाह हमारी कमीज़ परफेक्ट कटेगी। इन निशानों को हमने आपस में मिला लिया। अब जो ऊपर का कपड़ा है वो हमारा एक्स्ट्रा है। यहाँ से हमने इस मार्किंग से करनी है अपने तीरे की पैमाइश। तीरा हमारा तैयार जो है वो फोर्टीन इंच, जिसका हाफ जो है वो सेवन इंच। ये सेवन इंच पे निशान लगा लिया। अब यहाँ से अगर तीरा हमारा सात इंच का है तो यहाँ से हम लेंगे आठ इंच, क्योंकि एक इंच हमारा ऊपर से निकल जाएगा। ये आठ इंच पे मार्क कर लिया। दूसरा आठ इंच का हमने यहाँ पे मार्क कर लिया। अब इन दोनों निशानों को भी हमने आपस में स्केल के साथ मिला लेना है। अब ये ऊपर की जो मार्किंग है यहाँ से हमने करनी है कमर तक की मार्किंग। जो उमूमन ये हमारी साइड की सिलाई होती है वो फोर्टीन इंच की होती है, लेकिन इस शर्ट की हम करेंगे इलेवन इंच की। इस तरह से ऊपर से हमारा यहाँ पर आएगा फोर्टीन इंच पर, यानी कि आठ इंच जो है वो हमारी शर्ट की कटिंग, सॉरी शोल्डर की कटिंग आ जाएगी और फोर्टीन इंच पे हमारी कमर की। अब यहाँ भी हमने एक फोर्टीन इंच पे मार्क कर लिया। अब इन दोनों मार्किंग को हमने आपस में स्केल के साथ मिला लेना है ऐसे। अब ऊपर से ही हमने जो है वो अपनी हिप तक की मार्किंग करनी है। ये हमारी आ जाएगी नाइनटीन इंच पे, क्योंकि अगर नाइनटीन इंच में से हमने आठ इंच जो शोल्डर की कटिंग का निकाला है तो बाकी हमारे पास बच जाएगा ग्यारह इंच। एक हमने नाइनटीन इंच पे यहाँ पे मार्क कर लिया, क्योंकि साइड की सिलाई हमें इलेवन इंच पे चाहिए। इस तरह हमारा ये परफेक्ट बनता है। इनको भी मिला लिया। अब यहाँ से हमारी जो है वो इलेवन इंच इस तरह से देख लें कि बिल्कुल जो है वो पूरा आ रहा है यहाँ तक। अब ऊपर से जो हमारा तीरा था वो सात इंच का था, ये देखें सात इंच पे हमने मार्क लगाया। एक मार्क हमने सात इंच पर यहाँ पर भी लगा लेना है। अब इन दोनों निशानों को हमने स्केल के साथ आपस में बिल्कुल स्ट्रेट मिला लेना है ऐसे।
अब यहाँ से जो शोल्डर लाइन है हमारी इस तरफ, यहाँ पर हमने लगाना है तिरछा एक इंच का निशान। ये हमारी बैक शोल्डर की कटिंग है, फ्रंट की नहीं है। फ्रंट की कटिंग हमेशा डीप होती है। ये हमने इसको मिला लिया, शेप दे ली। अब यहाँ से हमने करनी है अपनी चेस्ट की मार्किंग। सात इंच हमारा तीरा है तो यहाँ से हमारी जो चेस्ट आ रही है वो नाइनटीन इंच पे है। नाइनटीन इंच का जो हाफ आता है वो हमारे पास आ जाएगा साढ़े नौ इंच। ये साढ़े नौ इंच पे हमने एक मार्क कर लिया। अब यहाँ पर हमने मार्किंग करनी है अपनी फ़िटिंग की। फ़िटिंग हमारी जो है वो सेवनटीन इंचज़ की है। सेवनटीन इंच का जो है वो साढ़े आठ इंच यहाँ मार्क कर लिया। और हिप हमारी आ रही है ट्वेंटी इंच की, जिसका हाफ जो है वो टेन इंच। यहाँ पर हमने ये टेन इंच पे मार्क कर लिया। अब इस तमाम मार्किंग को हमने दे लेनी है सिलाई लाइन की तरह शेप, इस तरह से। और ये बात हमेशा याद रखनी है कि यहाँ पर हमारी नोक ना बने, नोक बनेगी तो शर्ट बहुत जल्दी हमारी फट जाएगी। यहाँ पे हमेशा गुलाई में शेप देते हैं। अब यहाँ ये ऊपर से हमने जो लाइन लगाई थी आठ इंच की, यहाँ पर ऊपर से हमने एक इंच जो है वो मार्क करना है। ये हमारा आ जाएगा नेक का, यानी कि गले की मार्किंग आएगी सवा तीन इंच की, स्टैंडर्ड साइज़ तीन इंच है। इन दोनों मार्किंग्स को हमने आपस में लेना है मिला। ये आपकी मर्ज़ी है कि स्केल के साथ मिलाएं या इंची टेप के साथ, जैसे भी आपको आसानी लगे। अब ये जहाँ पर हमने लगाया था एक इंच का तिरछा निशान, वहाँ पर लगाएंगे उसके सेंटर में हाफ इंच का निशान। ये हमारी फ्रंट शोल्डर की कटिंग है। यहाँ से हमने इसको हल्का सा डीप करते हुए आपस में इस तरह से गुलाई में शेप दे लेनी है। ये जो हमारी गुलाई की शेप है, इससे ना तो हमारे बाजू के नीचे बल पड़ेंगे कमीज़ में और ना ही शर्ट इकट्ठी होगी। यहाँ दामन हमने लेना है इक्कीस इंच का रेडी, यानी कि साढ़े दस इंच। कोशिश किया करें कि दामन हमेशा जो है वो एक इंच ज़्यादा खुला हो हिप लाइन की निस्बत। इस तरह से कमीज़ जो है वो कभी भी इकट्ठा नहीं होता। इनको भी हमने आपस में मिला लिया। मेरे पास कपड़ा सिर्फ उतना ही है कमीज़ का कि जितना मुझे रिक्वायर्ड था, बाकी का मैंने कट कर लिया। अब अपनी मार्किंग के मुताबिक सेम हमने कटिंग करते चले जाना है। सबसे पहले बैक शोल्डर की कटिंग करेंगे। ऐसे ऊपर से दो हिस्से उठाएं और फ्रंट शोल्डर की कटिंग करते चले जाएं। ये कटिंग मार्किंग पे होगी, इसमें हमने सिलाई का मार्जिन बिल्कुल नहीं रखना। यहाँ पर एक कट लगा लें। इन कट्स का ये फ़ायदा है कि हमें बार बार जो है वो पैमाइश नहीं करनी पड़ती और हमारी सिलाई जो है वो बड़ी परफेक्ट आती है। एक कट हमने यहाँ पर जो गले की पैमाइश की थी सवा तीन इंच का, यहाँ पर लगा लेंगे। अब बाकी का जो एक्स्ट्रा कपड़ा फिटिंग में है उसको हम कट कर लेंगे।
अगर बिगनर्स के पास गरारी नहीं है तो वो सीज़र रख कर अपनी तमाम मार्किंग जो है वो शर्ट पे कर सकते हैं। आपको मेरी ये शर्ट कटिंग का मेथड कैसा लगा अपने comments में लाजमी बताना है। अगर इस method के मुताबिक आप अपनी कमीज़ की कटिंग करेंगे तो इंशाल्लाह गला ना तो पीछे की तरफ को जाएगा और ना ही कभी भी कमीज़ घूमेगा। अब मेरे channel को subscribe करना, वीडियो को like और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।